अलो दोस्तो मैं हूँ Mr.Dev और आज मैं आपको टेली यार पिनाइन के अंदर वाउचर टाइप या वाउचर क्लास कैसे बनाते हैं कैसे प्रिपेर करते हैं ये बताऊंगा तो इसके लिए सबसे पहले आपको वाउचर टाइप क्या होता है ये मालूम होना चाहिए वाट इज वाउचर टाइब वाउचर एक supplier के लिए दाइत्यों और भुक्तान प्राधिकरित करने के लिए आंतरिक दस्तावेज होता है यह सबसे अधिक manual भुक्तान परणाले में प्रियोग किया जाता है कहने का मतलब क्या है कि आपके पास बहुत सारे वाउचर होते हैं जिनकी इंट्रियां करनी होती है तो बहुत सारे अलग-अलग tax होते हैं उनके अंदर अलग-अलग input type के tax लगे होते हैं अलग-अलग frights लगे होते हैं तो उनको यूज करने में आपसे गल्ती हो सकती है तो आपको मैं बता दू कि वाउचर class किस-किस type की हो सकती है और कैसे होती है तो वाउचर class आपको दिखाए दे रहा होगा चार type के आपको दिख रही होंगी जैसे कि पहली class है एक sale wbst यह sale wbst 5% नाम है यह इसमें बता रहा है कि अलोट करना है 95% of sale value के लिए of sale account और 5% देना है sale value to sale tax के लिए एक दूसरी class बता रहा है एक और class बनाओ जिसमें wbst यह और शर्चार्ज है अलोट 100% दे रहा है जिसमें sales tax 40% है शर्चार्ज एक परसेंट और फ्राइट पांच रुपे पेस्ट ओन क्वांटिटी है इसी तरह से एक third class है जिसमें बता रहा है sale no tax बनाना है जिसमें तो मैं आज आपको सिर्फ voucher class बनाना बता रहा हूं कि voucher class हम कैसे बना सकते हैं और इस class की according हम कैसे voucher इंटर कर सकते हैं तो चलिए दोस्तों हम चलते हैं voucher class बनाने के लिए तो सबसे पहले हम एक company बना लेते हैं करोगे क्रियेट कंपनी वाउचर ग्लास कंट्रोल एई एसकेप तो आप यहां गेटवे ओफ टैली में पहुंच जाओगी गेटवे ओफ टैली में अकाउंट इंफो में जाकर आप यहां पर देखोगी कि आपको यहां पर वाउचर क्लास दिखाई दे रहा है क्रियेट करेंगे हम अब हमें अपने वाउचर क्लास का नाम देना है तो नाम दे रहा हूं है यह मैंने नाम दे दिया है अभी पूछेगा टाइप ओफ वाउचर कि आप किस टाइप का वाउचर बनाना चाहते हो तो मैं सेल के लिए बना रहा हूं तो मैं यहां पर सेल स्लेक्ट करूंगा मेथड आफ वाउचर नम्वरिंग आटमेटिक और मैनुल तो यहां पर मैं अभी फिलाल आटमेटिक लेके चल रहा हूं मैनुल के बारे मैं आपको अगली वीडियो में बताऊंगा यहां पर पूछ रहा है यूज एडवांस कन्फिग्रेशन हम इसको भी अभी नो रखेंगे अगर हम इसे यस करते हैं तो यहां पर एडवांस फीचर्स खोल जाएंगे यह भी मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा तो हमें इसे नो रखना है इसे भी नो रखना है अभी यहां पूछ रहा है print after saving voucher हमें save नहीं करना है यहाँ पर पूछ रहा है post invoice no आप यहाँ पर default title दे सकते हो declaration कर सकते हो और यहाँ पर आप class name define कर सकते तो आपको name of class में वही देना है जो आपने name define किया है जैसे wbst sale at 5% अब आपको यहाँ पर दिखाए दे रहा हुआ exclude these group exclude these group के अंदर जो आपको right side list दिखाए दे रहा है इन में से लेना है जिनको आप use नहीं करना चाहते हो अपने voucher के अंदर तो उनको हम यहाँ से leave कर देते हैं जिसे हमें bank और draft की जरूरत नहीं है हम इसे leave कर देते हैं bank account की जरूरत नहीं है आप leave कर दो branch cash in hand नहीं चाहिए और creditor हमें नहीं चाहिए end of list अब आप include यहाँ पर आप उनको लोगे जो सिरफ आपको चाहिए एक bank account चाहिए आपको cash in hand चाहिए और एक debt चाहिए याद रखना आप जब यहाँ पर exclude करोगे जो जो चीज आप exclude नहीं करते हो आप उने voucher पर यूज नहीं कर सकते हो और include में जो आप list of group में से चूज करोगे आप उसे यूज कर सकते हो end of list अब यहाँ पर हमें control c करके sorry alt c करके आपको हैं sale account बनाना है sale account हमेशा sale account के अंदर ही आता है अब आपको यहाँ पर laser बनाना है laser बनाना है आपको sale tax जो कि हुआ पर बताया ग्यादा class के अंदर कि एक sale tax बनाना है जिसे 5% lot करना है तो यहाँ पर जो हमारा sale tax होता है हमेशा on total sale पर लगता है तो यहाँ पर 5% आप accept करा सकते हो इस तरह से आप अपनी first class ready कर सकते हो इस तरह से हमें दूसरी class बनानी है जिसका नाम है wbst sale at the rate 5% at the rate 1% same यहाँ पर भी आपको sale रखना है इस तरह से बाकि सब कुछ as it is name आप दोबारा define कर सकते हो यहाँ पर sale at the rate 5% at the rate अब यहाँ पर भी आपको फिर से वही करना है जो आपको नहीं चाहिए आप उने लिव कर सकते हो अब यहाँ पर exclude जो आपको चाहिए आप उसे ले सकते हो अब यहाँ आपका पहले ही बना हुआ है अब इसके अंदर बनाना है आपको शेल टेक्स आपको शेल टेक्स आपने पहले ही बना रखा है आप यहाँ पर डिफाइन कर सकते हो ओन टोटल सेल इसी तरह से आप बना सकते हो शर्चार्ज यहाँ पर आप डिफाइन कर सकते हो एज सर्चार्ज 2 इसी तरह से आप बना सकते हो यहाँ पर डिलिवरी चार्ज इंडारेक्ट एक्सवेंट्स यह आपका खर्च है यह आपको लगाना है ओन टोटल स्वरी बेस्ट ओन क्वांटिटी बें 10 रुपीट्स पर इस तरह से आप सेकेंड क्लास तैयार कर सकते हो इसी तरह से आप एक क्लास और बना सकते हो इसमें भी आपको सेम रखना है आप और नेम डिफाइन कर दीजी सेल एड़ेट फोर परसेंट यहां पर सेम हुई जो आपको नहीं लेना है आप उन्हें छोड़ दीजी सेल आपने पहले ही बना रखा है अब आपको यहां पर सेल टेक्स डिफाइन करना है जो आपने पहले ही बना रखा है और यहां पर आपको यहां पर 4% डिफाइन करना है इसी तरह से एक no tax भी बना सकते हो आप wbsd जोली 2 प्रॉश पर ले 306 और यहां जोली 2 फ मैं जोली 2 दॉश वCr 3 Nebraska 1 च़एन जो इसी तको ग्हाएन मैं यह मॉन द दोशिएन करना है और 6 उन् दॉश। जोंटे है ज्वार बना परी आपने लाएन करी चली सेल n why जोब्या़ जो़ वैश। अब आपको यहां पर कोई laser नहीं बनाना इसे आप accept कर सकते हो इस तरह से आप अपने सारे की सारे voucher class बना सकते हो अब हम voucher class का use करके देखते हैं जितने भी आपने voucher class बनाए है तो आप यहाँ पर देखोगी किसी कोशन्स हैं आपके पास वाउचर क्लास के लिए कि भाई रिची रिच होटल ने एक सीडी पलेयर लिया है 3900 रुपे का जिस पे 4% का टैक्स लगा हुआ है और बिल नंबर है यह तो चलो हम इसकी इंटरी करके देखते हैं तो आपको कहा जाना है Accounting Voucher में जाना है अब आप यहाँ पर F8 प्रेस करें जैसे ही आप F8 प्रेस करेंगे तो आपको यहाँ पर क्लास दिखाई देने लग जाएगी कि आपने कौन कौन सी क्लास बना रखी है आपको वह क्लास चूज करनी है तो 4% तो 4% वाली क्लास लेनी है क्योंकि यहाँ पर आपको 4% दिखाए दे रहे हैं कि देख सकते हो करसर के पास 4% दिखा रहा है तो आप चूज करोगे 4% तो यहाँ पर आप बिल नंबर डाल सकते हो रिच इस टाइप में पार्टी वाले का नाम आप अल्ट्षी करके बना सकते हो कि यह आपका सेंड्राइड एप्टर होता है कि बिल बाइब आपको नो रखना है आप यहाँ पर अभी आपको कुछ नहीं पढ़ना अब नेम ओफ आइटम तो आप अल्ट्षी करके नेम ओफ आइटम बना सकते हो सीडी पलेयर अब आपके पास यहाँ पर ओर नमबर मांगरत नहीं है तो हम नोट अपली केबल करके चलेंगे तो कॉंटिटी एक पीस रेट 29 रुपे आप देख सकते हो कि यहाँ पर अपने आप ही टेक्स कट गया है इसी तरह से जैसे आपका सैकेंड कोश्चन है सोल्ड टीवी ट्रोली वन पीस फैशन वर्ल्ड और चार परसेंट का इस पर टेक्स लगा रहा है तो आप इस तरह से आप बना सकते हो फिर से होई 4 परसेंट ओल्रेडी आपके पास सेलेक्ट है पार्टी गाने बना सकते हो टीवी ट्रोली अल्टी एगर के आप टीवी ट्रोली बना सकते हों पीसीज नॉट अपलीकेबल यहां पर लिक्स दो अब यहां पर आप रेट भर सकते हो तो आप देखोगे कि यहां पर टैक्स कट रहा है इसी तरह से जैसे आपके पास नेक्स्ट कोश्चन है आपका सोल्ड थ्रीपीस फ्लोपी ड्राइब और सेल टैक्स 4% सर्चार्ज 1% और फ्रेट 5% मैंने महां फ्रेट की जाएगे डिलिवरी ले लिया है डिलिवरी चार्ज दोसे कुछ नहीं होता किसे खरीद रहा है फ्रॉम माल्डा गोडाउंस और पिनाक कंपनी से पिनाक कंपनी ठीक है तो इसकी इंट्री करते हैं तो यहां पर बिल नमबर डाल दीजी इस तरह से यहां पर कंपनी का नाम पिनाक पिनाक कंपनी अब दीखें यहां पर क्लास चूज नहीं की मैंने यहां 4% दिखा रहा है लेकिन हमें क्लास चूज करनी थी क्योंकि उसके अंदर सरचार्ज दिया हुआ है फ्राइट दिया हुआ है और सेल टैक्स दिया हुआ है तो इसके लिए हम वापीस एफ एट प्रेस करेंगे और यहां पर अपनी क्लास चूज करेंगे लाइक यह वाली तो आप देखोगे कि यहां पर ओल्डेडी क्लास आ गई है जो आपने वाउचर क्लास में डिफाइन किया था अब एंटर करके देखिए अब आप यहां पर ले सकते हो फुलोपी ड्राइव i could not applicable became अब यहां kuantret डाल सकते हो 3 red डाल सकते हो अब आप देखोगे कि यहां पर go down की entry नहीं हुई जबकि आपके question में यहां पर साफ़ाप लिक रखा है माल्डा गोडाउन लेकिन जब हम एंट्री कर रहे हैं तो यहाँ पर गोडाउन नहीं आया तो इस कंडिशन के लिए आपको एफ 11 की फीचर्स में जाकर आपको यहाँ पर यह गोडाउन वाला ओप्शन यस करना पड़ेगा कि यस करने के बाद आप इसे दोबारा से एंट्री कीजी नोट अप्लेग देखो आप यहाँ पर गोडाउन सो कर रहा है तो अल्ट सी करके आप गोडाउन बना सकते हो इसी तरह से इसके अंदर अगला बना सकते हो आप मोनीटर आप नोट अप्ली केबल गोडाउन डाल सकते हो यहाँ पर मालडा क्वांटिटी 10 इस टाइप में तो आप यहाँ पर देख सकते हो कि आपके पास टोटल क्वांटिटी 13 हो गई है और पर पीस 10 रूपीज 130 आ रहा है यहीं कि आपका वाउचर क्लास सही है इस तरह से आप वाउचर क्लास बना कर वाउचर क्लास की इंटरी कर सकते हो मैं नेक्स्ट क्लास में आपको वाउचर क्लास विद टैक्स कैसे इंटर करते हैं वो बताऊंगा अभी आपने वाउचर क्लास सिखा है बिल्कुल सिंपल विदाउट टैक्स नेक्स्ट क्लास में मैं आपको वाउचर क्लास विद टैक्स बताऊंगा अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो सब्सक्राइब करें लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें थैंक यू